आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Which of the thermodynamic properties out of E, S, T, P, V, H and G are intensive properties and why? तो इसमें हमें बताना है कि इनमें से कौन से इंटेंसिव प्रॉपर्टी और क्यों है। ई यहाँ पे इंटरनल एनर्जी को बता रहा है, एस एंट्रोपी को, टी टेम्परेचर को, पी प्रेशर को, वी वॉल्यूम को, एच एंथैल्पी को, जी गिब्स एनर्जी को। तो यहाँ पे पूछा है इंटेंसिव प्रॉपर्टी। जो हमारी इंटेंसिव प्रॉपर्टी होती है वो होती है इंडिपेंडेंट होती है मैटर पे, यानी कि मैटर की साइज और मास पर डिपेंड नहीं करती। और तो इनमें से साइज और मास पर डिपेंड नहीं करेगी वो इंटेंसिव में आएगा, और बाकी सारी आएगी हमारी एक्सटेंसिव में। ठीक है, अब इंटेंसिव प्रॉपर्टी में हम ले लेते हैं जिस मास पे डिपेंड नहीं कर रहा, तो हमारे इसमें एग्जांपल्स होते हैं टेम्परेचर हो गया, ये मास पे डिपेंड नहीं करेगा। कोई भी एक रूम है जिसको एक पूरा रूम है उसका टेम्परेचर सेम रहेगा, अगर उसको दो पार्ट में डिवाइड कर दोगे तो उसका मास तो आधा हो गया, उसको पार्टीशन कर दिया वो हाफ हो गया वॉल्यूम में, पर उसका वो तो टेम्परेचर तो सेम ही रहेगा। अब ऐसे ही हो गया हमारा प्रेशर। प्रेशर है वो भी अगर हम किसी रूम को दो पार्ट में डिवाइड कर देंगे, वॉल्यूम हाफ हो गया, तो उसका मतलब उसका प्रेशर भी हाफ होगा? नहीं, प्रेशर हाफ नहीं होगा, यहाँ पर प्रेशर भी सेम ही रहता है क्योंकि ये इंटेंसिव प्रॉपर्टी है। तो और एक्सटेंसिव प्रॉपर्टी क्या होगी, जो मास, मास पे डिपेंड करेगी, साइज पे डिपेंड करेगी। तो हमारे ये जैसे एंट्रोपी है वो भी मास पे डिपेंड करती है क्योंकि मोस पे डिपेंड कर रही है, और हमारी एंट्रोपी साथ इंटरनल एनर्जी है, एंट्रोपी हो गई और वॉल्यूम हो गए वो भी मास पे डिपेंड करती है, और एंथैल्पी भी मास पे डिपेंड करेगी और गिब्स एनर्जी भी मास पे डिपेंड करेगी क्योंकि मास पे डिपेंड कर रही है। तो इस क्वेश्चन का आंसर जाएगा हमारा टेम्परेचर एंड प्रेशर, क्योंकि ये मास पे डिपेंड नहीं कर रहे हैं।
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।